इसमें कितनी सच्चाई है इसके बारे में तो कुछ कह पाना मुश्किल है लेकिन चीन के एक वैक्ति के हाथ एक ऐसा अजूबा पत्थर लगा है जिसने उस वैक्ति को रातो रात करोड़ पत्थर बना दिया है दरसल बो चुलोव नाम के चीन के ग्रामीन वैक्ति को एक पारस पत्थर मिला है दोस्तों मैं आपको पहले ये बता दू कि ये पारस पत्थर लोग कथा वाला पारस पत्थर बिलकुल नहीं है दरसल उसे ये पत्थर एक सूर के पेट से मिला है जिसने उसे करोडपती बनाने का काम किया है दरसल सूर के पेट से जो पत्थर उस व्यक्ति को मिला है उसकी दुनिया भर में काफ़े डिमांड है इसी वज़से ये पत्थर लाखों करोडों में बिखता है ये पत्थर जैसी दिखने वाली चीज कुछ और नहीं बलकि बिजोर है इस पत्थर की कीमत चार करोड बताई जा रही है ये पत्थर काफी काम की चीज है इसकी मदद से बहुत से दवाईयां बनती है कई तरह के जहर से भी बचाने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है एक बात और जानना जरूरी है कि ये बेजोर जानवरों के अंदर मिलने के बाद भी काम का तभी होता है जब ये जानवर के आँच से मिला हो और खुशी की बात ये है कि ये भी सुवर के आँच से ही मिला है भाई इसे कहते हैं रातो रात किसमत चमकना आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी इसके बारे में अपने कमेंट जरूर लिखें आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल मानो या ना मानो को सबिस्क्राइब कीजिए तथा इस वीडियो को अपने दोस्तों के सार शेयर करना ना भूलें दोस्तों इसी तरह की और विश्वसनिये और कल्बनिये मानेताओं और कहानियों के लिए देखते रहे मानू या ना मानू